आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया है कि अगर हमारे पास दो बॉल्स हैं, उन दोनों बॉल्स के जो चार्ज है उसे हम 10 परसेंट से इंक्रीज कर देते हैं तो electrostatic force जो उन दोनों बॉल के बीच काम कर रहा था उसमें कितना चेंज आएगा। ठीक है, तो देखिए जो कूल ये क्वेश्चन कूलम्स लॉ से है। ठीक है, तो कूलम्स लॉ थोड़ा सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको पता होना चाहिए कि सपोज करो एक चार्ज Q1 है और एक चार्ज Q2 है और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर r है तो ये दोनों क्या करते हैं, अगर कहीं स्पेस में इस तरीके से अरेंज है तो क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं जो इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। ठीक है, और ये जो फोर्स की मैग्नीट्यूड होती है वो directly proportional to product of charges और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है, आर स्क्वायर के बराबर होता है। ठीक है, तो हमारे पास दो कंडीशन दे रखी है कि पहले वाले में सपोज करो Q1 Q2 charge था और ये केस वन के लिए हम ले लेते हैं। ठीक है, सिमिलरली केस टू वाले केस में क्या हो जाता है कि यहाँ पे हमारे पास चार्जेस हो जाते हैं Q1 dash और Q2 dash. ठीक है, और इनके बीच का डिस्टेंस अभी भी r है और ये आपको पता होना चाहिए कि जो चार्ज है उसे इंक्रीज कर दिया गया है दस परसेंट से, तो Q1 dash जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, one point one times of क्या हो जाएगा Q1। Similarly Q2 dash क्या हो जाएगा, one point one times of Q2। ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन में दे रखा है। तो इसमें फोर्स कितना चेंज होगा, अगर पहले सपोज करते हैं फोर्स F लग रहा है तो दूसरे वाले में फोर्स कितना चेंज करेगा, ये क्वेश्चन में हमसे पूछा गया। ठीक है, तो इसको आप F1 अज्यूम कर लो या F1 equals to F है जो कि किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, Q1 Q2 के। सिमिलरली यहाँ पे जो फोर्स लगेगा F2 वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, Q1 dash into Q two dash के, अकॉर्डिंग टू कूलम्स लॉ। ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस का। तो आपके पास F2 अपॉन F1 जो आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, Q1 dash into Q2 dash divide by Q1 upon Q2। तो ये आ जाएगा one point one Q one into one point one Q two divide by Q one Q two. ठीक है, तो Q1 Q1 से कैंसिल हो जाएगा, Q2 Q2 से कैंसिल हो जाएगा, तो F2 और ये आ जाएगा F के बराबर 1.1 का square, that means F2 equals to one point two one of F one F आ जाएगा। ठीक है, तो चेंज कितना आया, तो अगर आप परसेंटेज चेंज हम फाइंड करेंगे, ठीक है, परसेंटेज चेंज इन फोर्स, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, F two minus F one upon F one into hundred percent. ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, one point two one F minus F divided by F into hundred percent. ठीक है, तो एफ एफ कॉमन निकल कट जाएगा और ये आ जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट। ठीक है, अब पॉजिटिव आया, दैट मीन्स ये क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो फोर्स इंक्रीज कर जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट से। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा force will increase by twenty one percent. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।